नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और स्पेशली एक स्पेशल इंटरव्यू आपके साथ लेकर के आया हूं। दोस्तों कोई प्रमोशन नहीं है, प्रमोशन खुद इनके बच्चे कर रहे हैं। Chandigarh University काफ़ी आपने सुने ही होंगे, वीडियोस देखे होंगे, बच्चे हर जगह झंडे गाड़ते हैं। मोहित का आपने इंटरव्यू देखा था, उस लड़के ने भी कमाल किया था। बॉलीवुड एक्ट्रेस इनको स्पेशली बुलाती हैं अवार्ड देने के लिए और आप देख रहे हैं कि नंबर वन सिंगल इंस्टीट्यूशन है ये जिसने कि सबसे ज़्यादा पेटेंट जो आ, फाइल किए हैं। स्पेशली मेरे साथ प्रो चांसलर हैं इस यूनिवर्सिटी के और भिवानी के लोगों का सौभाग्य कि स्पेशली आए हैं उन बच्चों को स्पेशल आगे बढ़ाने के लिए, जागरूक करने के लिए, कैसे आप अपनी आने वाले वक्त में, फ्यूचर में अपना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्या कहेंगे सर, आज स्पेशली भिवानी में किस प्रकार की खोज के लिए पहुंचे?
देखिए, मैं पहली बात तो यह है कि मैं भिवानी में सच में पूछे तो मैं धन्यवाद करने आया हूँ। मैंने जैसे बताया था मेरे पास 6000 के करीब हरियाणा के बच्चे हैं, भिवानी से ही 1500 के करीब बच्चे हैं। तो इन बच्चों ने कमाल का जो है योगदान दिया है और चंडीगढ़ विश्वविद्यालय जो यहाँ है आज जहाँ भी है उसमें हरियाणा के बच्चों का बहुत बड़ा योगदान है और उसमें भिवानी के बच्चों का विशेष योगदान है। तो मैं जैसे आपने अभी बताया, मैं तीन चार लोगों का वर्णन करना चाहूँगा। जैसे आपने अभी बताया मोहित का कि 80 पेटेंट, एक ही बच्चा 80 पेटेंट फाइल कर रहा है। ये अपने आप में एक ना मानने वाला, यकीन के योग्य ही नहीं है, ऐसा काम किया इस बच्चे ने। और वो पेटेंट कोई मामूली पेटेंट नहीं है। आपका फ्यूल बचाना, आपको एक्सीडेंट से बचाना, और कैसे कैसे पेटेंट इस बच्चे ने फाइल किए हैं और इसको राष्ट्रीय स्तर के बहुत सारे इनाम मिले हैं। हमारा सिर्फ ये है कि हम यहाँ के माता पिता, इनके माता पिता और भिवानी के सभी माता पिता और बच्चों को उत्साहित करना चाहते हैं, उनका धन्यवाद करना चाहते हैं। फिर अरुणा है, अरुणा तनवर है जो पैरालंपिक्स में भाग लेके आई है, और मेरे साथ और तीन बच्चे हैं जिनको यहाँ पे पाँच पाँच कंपनियों में नौकरियाँ मिली हैं। ये केवल नौकरियाँ नहीं होती, ये एक तो उन बच्चों का सम्मान है, उन बच्चों की योग्यता का पैमाना है। दूसरा यह है कि चंडीगढ़ विश्वविद्यालय को इन्होंने जहां खड़ा कर दिया है कि आज हम पूरे भारत में कई क्षेत्रों में नंबर वन है, कोई मुकाबला ही नहीं है। जैसे मैं बताऊं कि लार्जेस्ट नंबर ऑफ कंपनीज, अब कंपनीज आती हैं सात सौ सत्तावन कंपनी एक साल में। ये लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हो गया था जब तीन सौ अस्सी कंपनी आई थी। तो इसमें भारत में कोई ऐसा है ही नहीं यूनिवर्सिटी जहां पे चार सौ भी गई हो कंपनी। तो ये क्यों आती है कंपनी? कंपनी आती है अगर उसको अच्छे बच्चे मिलते हैं। तो इसलिए ये सारा जो इसका क्रेडिट जाता है, श्रेय जाता है, वो बच्चों को और अध्यापकों को जाता है। दूसरी बात, हमारे तीन सौ पचास से ज़्यादा फॉरेन टाई अप्स हैं और तीस से ज़्यादा विश्वविद्यालयों के साथ ऐसा संबंध है कि दो साल बच्चा मेरे पास पढ़े और दो साल उस विश्वविद्यालय में पढ़े, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, यूएस में, और वहाँ की डिग्री प्राप्त करे। इस हिसाब से भी हम पूरे भारत में नंबर एक हैं। पेटेंट्स के बारे में आपने पहले ही बता दिया कि पेटेंट तेरह सौ से ज़्यादा, बारह सौ है, लेकिन अब तेरह सौ के करीब पेटेंट हो चुके हैं। और इंडिया टुडे का भी सर्वे है और अदरवाइज भी जो आईपीआर का सोसाइटी है, वहाँ भी है कि हम पिछले तीन साल से लगातार पूरे भारत में सभी विश्वविद्यालय नहीं केवल सभी इंडस्ट्री भी, चाहे आप टीसीएस ले लें, कोई ले लें, किसी ने मिला के तेरह सौ पेटेंट नहीं फाइल किए हैं। तो इस हिसाब से भी हम नंबर एक हैं। इसके अलावा हम नंबर एक इस बात पे हैं कि मेरे पास पूरे भारत के बच्चे हैं। हरियाणा के बच्चों ने पूरे भारत में सबसे ज़्यादा आगे रह करके हरियाणा का जो ध्वज है उसको आगे लेके गए हैं। देखो खेलों में देखें तो 60 प्रतिशत मेडल, एक सौ तैंतीस मेडल हैं CU के पास, उनमें से 60 प्रतिशत मेडल हरियाणा के, और फिर उसमें से अरुणा भिवानी की जो पैरालंपिक्स में गई है उनमें नंबर एक। नौकरियों की बात करें तो जी अब हरियाणा के बच्चों की गिनती मेरे पास लगभग बारह तेरह प्रतिशत है, लेकिन इनके जो प्लेसमेंट्स हैं वो बीस प्रतिशत है। पेटेंट की बात करें तो इनका जैसे मैंने कहा बारह तेरह प्रतिशत है, लेकिन पेटेंट इनके जो हैं वो मेरे ख्याल है पच्चीस प्रतिशत के करीब हो जाएंगे, अकेले इसके ही अस्सी पेटेंट्स हैं। तो इस हिसाब से मैं यहाँ बधाई देने आया हूँ, लेकिन साथ में मैं ये भी बताने आया हूँ कि चंडीगढ़ विश्वविद्यालय होनहार बच्चों के लिए पैंतालीस करोड़ रुपए के स्कॉलरशिप दे रहा है इस साल, जो पिछले साल से लगभग आठ करोड़ ज्यादा है, नौ करोड़। तो इसका तरीका बड़ा सिंपल है।
कैसे ब- कोई बच्चा उससे जुड़ सकता है, वो फायदा उठा सकता
हाँ, मैं वही मैं वही बता रहा हूं कि बड़ा सिंपल है। तो बच्चों को जानकारी देनी और बच्चे उसका लाभ उठाएं। करना क्या है, हमारी वेबसाइट है C U C H D dot I N, उस पर जाएं। उसके बाद CU सेट है वहां पे, Chandigarh university common entrance test, उस पर क्लिक करेंगे तो आप रजिस्टर कर सकते हैं। ये टेस्ट अभी खुल गया है, इकतीस मई तक चलेगा। इस टेस्ट में आप रजिस्टर करने के बाद आपको एक फीस जमा करानी है, एक हज़ार रुपया है, लेकिन वो एक हज़ार के बदले में हम आपको प्रॉस्पेक्टस फ्री देंगे, सो कोई फालतू खर्चा नहीं है। आपको अपनी मर्जी का दिन चुनना है। पहले सबसे पहले अपनी मर्जी का विषय चुनना है। विषय का मतलब अगर आपने प्लस टू आर्ट्स में किया तो आप आर्ट्स में पेपर दे सकते हैं, साइंस में किया नॉन मेडिकल में नॉन मेडिकल, मेडिकल में किया मेडिकल, कॉमर्स में किया तो कॉमर्स। अपनी मर्जी का दिन चुने अब से लेकर के इकतीस मई तक। अपनी मर्जी का समय चुने, सुबह या शाम। और सबसे बड़ी बात, अपने घर में बैठ के ये टेस्ट दें। आपको इंस्ट्रक्शन फॉलो करनी होगी ताकि नकल वकल का चक्कर ना पड़े। अगर आप मेरे टेस्ट में, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय के टेस्ट में नब्बे प्रतिशत अंक प्राप्त करते हैं, उससे ज़्यादा, आपको सौ फीसदी स्कॉलरशिप दिया जाएगा। और ये सौ फीसदी स्कॉलरशिप पूरी एकेडमिक फीस पे होगा, नंबर एक, ट्यूशन फी पे नहीं होगा केवल, जैसे बहुत सारे विश्वविद्यालय करते हैं। नंबर दो, जब तक आपकी डिग्री खत्म नहीं होती तब तक ये स्कॉलरशिप जारी रहेगा, लेकिन आपको सात पॉइंट पाँच ग्रेड पॉइंट मेंटेन करनी पड़ेगी। आप किसी विषय में फेल नहीं होने चाहिए, आपके लेक्चर शॉर्ट नहीं होने चाहिए और अनुशासनहीनता नहीं होनी चाहिए। तो ये इस तरह की स्कॉलरशिप प्रणाली जो है, मैं दावे से कह सकता हूं कि भारत के शायद ही किसी और विश्वविद्यालय में हो जहां पैंतालीस करोड़ रुपए के स्कॉलरशिप पूरी की पूरी एकेडमिक फीस पे दिए जा रहे हैं।
जी सर, तो बात करें शिक्षा के साथ साथ संस्कारों को भी ढूंढती है Chandigarh University.
देखिए, शिक्षा के साथ साथ संस्कारों की बात करें तो हमने कोर वैल्यूज रखी हैं। हमारी कोर वैल्यूज है ह्यूमन डिग्निटी, एम्पैथी, ह्यूमिलिटी एंड गिविंग। आप ये अगर, अगर गीता का सार निकालेंगे तो वहां भी यही निकलता है, गुरु ग्रंथ साहब का सार निकालेंगे वहां से भी यही निकलता है। आप किसी धर्म का, जैनिज्म का ले लें, क्रिश्चियनिटी का ले लें, मुस्लिम का ले लें, तो हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे, और ये मॉडल्स मेरे साथ हैं यहाँ, ये मॉडल आपको बताएंगे कि असल में विद्यार्थी होता क्या है। ये देश की धरोहर है, ये देश की पूंजी है। तो मुझे इस बात की ज़्यादा खुशी है कि हम समाज के लिए, देश के लिए सही मानों में पूंजी बना रहे हैं और उनको अर्पण कर रहे हैं।
सर, बिगेस्ट थ्री प्लेसमेंट की बात करें जो सबसे ज़्यादा रही आपके यहाँ की, तो आप मेरे साथ शेयर करना चाहें, और हरियाणा के किसी बच्चे की स्पेशल बिगेस्ट प्लेसमेंट।
मैं, मैं अभी बता रहा हूँ, हरियाणा के मेरे पास तीन बच्चे हैं यहाँ पे, अ, जिनको, अ, सात लाख, साढ़े छः लाख, छः लाख का पैकेज मिला है। लेकिन एक बच्चा हरियाणा का ही है जो अभी मेरे साथ नहीं है, जिसको बावन लाख का पैकेज मिला है। हाईएस्ट पैकेज Chandigarh University का जो मिला है वो हरियाणा के ही बच्चे का है, बावन लाख है जो इस साल मिला है। और पचहत्तर सौ से ज़्यादा नौकरियां अभी तक मिल चुकी हैं, अभी आधा साल हुआ है, जबकि पिछले साल टोटल चौहत्तर सौ मिली थी। तो उसमें जैसे मैंने कहा ही पहले, इसमें से ग्यारह सौ समथिंग नौकरियां अभी ही हरियाणा के बच्चों के, बल्कि बारह सौ, ग्यारह सौ छिहत्तर के करीब हैं। तो हरियाणा के बच्चों का बहुत सारा योगदान है। और मैं एक और बात जिसके लिए मैं विशेष तौर पे हरियाणा के निवासियों को बधाई देना चाहता हूं, और मैं समझता हूं कि सरकार भी और सभी लोग खुश होंगे कि आमतौर पे हमारे विश्वविद्यालय में अठतीस परसेंट जो नौकरियां लड़कियों को मिलती हैं, लेकिन हरियाणा के ये जो ग्यारह सौ छिहत्तर बच्चे हैं, इनमें से अड़तालीस परसेंट नौकरियां लड़कियों को मिली हैं। सो मेरी विशेष तौर पे हरियाणा को बधाई, उन बेटियों को बधाई, उनके माता-पिता को बधाई, लेकिन सभी को। और मेरी ये निवेदन रहेगा कि आप चंडीगढ़ विश्वविद्यालय के जो बहुत विश्व स्तर की सुविधाएं हैं और जहां पे जैसे आपने कहा वैल्यू बेस्ड एजुकेशन है, जहां पे हम देश के लिए और आपके लिए पूंजी बनाने की कोशिश करते हैं, उसका लाभ उठाएं और पैंतालीस करोड़ रुपए के स्कॉलरशिप का भी लाभ उठाएं। धन्यवाद।
जी, तो स्पेशली हाँ, काफ़ी बिजी शेड्यूल है सर का, अभी जाना होगा इनको। उन बच्चों से बात करूंगा जो कि हीरे हैं इस यूनिवर्सिटी के, स्पेशली नाम इन्होंने रोशन किया है इस यूनिवर्सिटी के साथ साथ आपके हरियाणा का, आपके भारत का, विदेशों में जाकर के अरुणा तंवर जैसे और गूगल जैसे जगह में प्लेसमेंट के लिए स्पेशली। सर आप अ, जी मोहित, आपसे तो बात कर चुका हूँ कि अगर प्लेसमेंट की बात आती है, कहाँ से स्पेशली ऑफर मिले और क्या कुछ ऑफर आपको मिले?
बिल्कुल सर। आ, मुझे गूगल से ऑफ़र मिल चुका है, नासा से ऑफ़र मिल चुका है, मैंने माइक्रोसॉफ्ट में इंटर्नशिप की है, न्यूटेनिक्स में इंटर्नशिप की है, कोडिंग निंजास में मैंने इंटर्नशिप करी है, आ, टेक महिंद्रा में मैंने इंटर्नशिप करी है। और मुझे सब इंटर्नशिप करने के बाद मुझे दो जगह से ऑफ़र मिला है, गूगल एंड नासा से। बट अभी मैं इन ऑफ़र को अवेल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जो सपना है वो हायर स्टडीज़ करने का है। मैंने जी आर ई क्लियर किया है। मेरे हिसाब से अगर मेरा जी आर ई स्कोर काफ़ी अच्छा है तो I have got admission in Stanford University, और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी वर्ल्ड की थ-, नंबर त-, तीन नंबर की यूनिवर्सिटी है। और मैं स्पेशली thank you बोलूँगा Chandigarh University को, क्योंकि उनकी वजह से जो उन्होंने मेरे को स्टडी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है और जो उन्होंने मुझे अचीवमेंट्स दिए हैं और जो उन्होंने मुझे गाइडेंस दी है, उसके बिहाफ पे मैं ये सब कर पाया हूँ।
मोहित, बात करें जैसे पैकेज बता रहे थे, हरियाणा के एक लड़के को बावन लाख का पैकेज मिला है, ये एनुअली है या फिर मंथली है?
जी सर। ये एनुअली पैकेज है, fifty, fifty two point eleven lakh का उसको पैकेज मिला है और ये हाईएस्ट पैकेज है अभी Chandigarh University का ऑन कैंपस का। और Chandigarh University और अभी और ट्राई कर रही है कि नेक्स्ट आने वाला जो ईयर होगा वो इससे ज़्यादा हाईएस्ट पैकेज आए, और मैं भी फुल ट्राई कर रहा हूँ कि मैं Chandigarh University हाईएस्ट पैकेज लेके जाऊँ।
तो आप स्पेशल कंप्यूटर साइंस से कर रहे हैं बीटेक?
जी बिल्कुल, मैं कंप्यूटर साइंस से बीटेक कर रहा हूँ।
जी, आप भी कंप्यूटर साइंस से हैं सारे, तो आपकी प्लेसमेंट हो चुकी है?
हाँ जी सर।
कहाँ, क्या, कौन सी कंपनी आपने चूज की?
मेरी सर विप्रो में, कॉग्निजेंट, कैपजेमिनी और ग्लोबल लॉजिक हिताची में हो चुकी है।
अच्छा, तो कहाँ चूज कर रहे हो अब जाना है?
मैं सर अभी तो कॉग्निजेंट में इंटर्नशिप कर रहा हूँ, उसके बाद मैं स्विच कर लूँगा क्योंकि मेरे को थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो जाएगा और मैं नॉलेज भी गेन कर लूँगा। तो।
अ, अरुणा से बात करूँगा। अरुणा, देश के लिए आप स्पेशली आप पहुँचे विदेश में और वहाँ से हालाँकि एक सफलता हासिल नहीं हुई, छोटी सी उम्र है, नेक्स्ट टाइम हो जाएगी, लेकिन Chandigarh University को ही क्यों चुना अरुणा ने?
अ, क्योंकि अ, Chandigarh University स्पोर्ट्स में का, काफ़ी हेल्प करती है। हमें बहुत प्रॉब्लम आती है एक स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स की नहीं कि अटेंडेंस की दिक्कत होती है और स्कॉलरशिप की होती है, क्योंकि आप अगर किसी भी चैम्पियनशिप को खेलने के लिए जाते हो तो आपको मिनिमम पहले खुद का खर्चा लगाना पड़ता है। तो किसी फैमिली के पास एकदम से ऐसा नहीं होता कि वो खुद का खर्चा हर बार लगा के जाए। बट Chandigarh University ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया है और करते आ रहे हैं पैरालंपिक्स के टाइम पे भी। और मैं यही चाहूँगी कि अभी एशियन गेम्स है मेरे, तो Chandigarh University काफ़ी सपोर्ट करे।
कौन सी अ, साल है आपकी वहाँ पर पढ़ते हुए?
मेरी ये फाइनल बी पी एड में फाइनल ईयर है। जी।
अच्छा, तो बीपीएड कर रहे हैं आप।
हाँ जी, बी पी एड कर रही हूँ मैं।
तो देखिए किस तरीके से, और ये दो बच्चे और हैं, आप भी भिवानी से ही?
हाँ, मैं भिवानी रानीला गांव से हूँ और मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अपनी इंजीनियरिंग पूरी कर रहा हूँ और मुझे अभी जो पैकेज मिला है वो छः पॉइंट पाँच लाख का मिला है। उसके साथ ही मैं अपने तीसरे ईयर से एक इंटर्नशिप भी कर रहा हूँ साथ के साथ में। और Chandigarh University चूज़ करने का मेरा मुख्य रीज़न ये था कि जैसे कि हम अपने आसपास की लोकल की बात करते हैं, जैसे कि अपने रोहतक साइड कॉलेज और हो गए, एक ये रहता है ना बच्चे को कि उसके ग्रेजुएशन हो गई है पर एक जॉब की समस्या आती है काफ़ी। कॉलेज ख़त्म होने के बाद जॉब मिलना एक अलग बात है, लेकिन कई बार बच्चा खाली रह जाता है, वो नहीं कर पाता, समस्याएं होती हैं, तो उसके लिए कॉलेज काफ़ी सपोर्ट करता है। और एक फिर करिकुलम की बात है, जैसे कि डिज़ाइनिंग होती है कि हम कॉलेज में क्या पढ़ते हैं, एक ये होता है हमें कॉलेज में कुछ पढ़ाया जाता है, सही बात है, और बाहर का जो हम देखते हैं इंडस्ट्री में वो बिल्कुल उससे रिलेवेंट नहीं होता। हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं, वो रिलेवेंट नहीं होता। तो यहाँ पे एक ये एज मिलता है जिस हिसाब से सिलेबस डिज़ाइन करा गया है, जैसे कि मैं आपको इंजीनियरिंग में बताऊँ, गेट का एग्ज़ाम पता होगा, काफ़ी वैल्यूएबल एग्जाम है बच्चों के लिए, तो उसका जो सिलेबस है वो हमारे करिकुलम से बिल्कुल मैच करता है, तो वहाँ पे भी अपर हैंड मिलता है। अगर बच्चे को उस साइड जाना है, आगे कुछ एमटेक करनी है और कहीं से करना है, तो उसके लिए भी एक अपर हैंड मिलता है। और फिर प्लेसमेंट्स का तो जैसे कि है ही, लगभग लगभग बच्चा थोड़ा बहुत भी अच्छा है, सबकी प्लेसमेंट होने के पूरे पूरे चांस रहते हैं।
जी, कहाँ से आप बिलोंग करते हैं, भिवानी के कौन से शहर से ही?
भिवानी शहर से शहर से, हाँ जी।
और Chandigarh University को क्यों चुना, क्या अचीवमेंट स्पेशली आपको मिली वहाँ से, कौन सी जगह प्लेसमेंट हुई है?
मेरी तीन कंपनी में मेरे पास ऑफ़र है इस वक्त और मैं कैटलिस्ट वन में कर रहा हूँ। एवरेज पैकेज छः लाख का मेरे को मिला है, हाईएस्ट पैकेज। और मेन रीज़न मेरा ये था क्योंकि यूनिवर्सिटी काफ़ी फ्लेक्सिबल है। जैसे हमारे यहाँ की जो आसपास और कॉलेजेस हैं उनका सिलेबस बहुत पुराना है और वो स्टैंडर्ड को मैच नहीं करता जो कंपनीज़ के स्टैंडर्ड है उनको। लेकिन Chandigarh University में क्या होता है, हर सेमेस्टर के बाद एक ओपन सेशन होता है जिसमें फीडबैक लेते हैं उस सेमेस्टर का। जैसे मान लो मैंने अगर फिफ्थ, मैं अगर अभी सेवन सेमेस्टर में हूँ तो मेरा जब ख़त्म होएगा सेमेस्टर उसके बाद एक ओपन ओपन सेशन होएगा, उसमें फीडबैक लेंगे कि कैसे सब्जेक्ट्स थे और क्या क्या हम और इसमें इम्प्रूव कर सकते हैं ताकि जो आने वाले सेशंस हैं उनको उनमें वो और बेहतरी ला जा सके।
जी, तो स्पेशली भिवानी वालों प्राउड करो, थारे बच्चे किसी से कम नहीं है। चाहे बात करें यूपीएससी की, चाहे बात करें हम टेक्नोलॉजी की, चाहे बात करें खेलों की, हर जगह पताका फहराते हैं, आपका नाम रोशन करते हैं। तो भिवानी के इन बच्चों के लिए स्पेशली यूनिवर्सिटी के प्रो चांसलर और पूरी टीम चल के आई, क्योंकि भिवानी के बच्चों ने कर दिखाया। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें, इस वीडियो को शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद, राम राम, जय हिंद।